Hello everyone and once again welcome to another episode of Sunday चर्चा series. Myself Umar Tazkeer. Guys, आज के इस वीडियो के लिए मेरे पास कुछ क्वेश्चंस हैं जिनको मैं एक एक करके पिक करता हूं। सबसे पहला क्वेश्चन है वो 127 गोल्डन ने पूछा हुआ है, ये पूछ रहे हैं sir new problem is some detail targeting option is removed in Facebook and my ad CPC is very high and run ads very slow, please help me, I am very frustrated sir please. देखो ये प्रॉब्लम तो बहुत ही जेन्युइन है, मैं भी बहुत सारी ऐसे टारगेटिंग को यूज़ कर रहा था, डिटेल टारगेटिंग को, जिसको आप कोल्ड ऑडियंस वाली टारगेटिंग बोलते हैं, मैं भी यूज़ कर रहा था, जो अब रिमूव हो चुकी है। तो मैंने जो चेंजेस लिए वो ये लिए कि पहला तो ऑप्शन हमारे पास ये है कि जैसे जो भी आपकी डिटेल टारगेटिंग रिमूव हुई है उससे रिलेटेड Facebook ने कुछ सजेशंस आपको देने शुरू कर दिए कि हमने भाई ये वाली टारगेटिंग को रिमूव किया है और अगर आप इस वाली टारगेटिंग को यूज़ कर रहे थे तो अब आप ये एक दूसरी वाली जो टारगेटिंग है उसको यूज़ कर लो। मैंने ऐसा भी किया बट मुझे उससे कोई बहुत ज़्यादा फायदा हुआ नहीं, मुझे पूरी की पूरी अपनी स्ट्रैटेजी ही चेंज करनी पड़ी। तो मैंने फिर से जो है अपने एड सेट्स बनाए, फिर से अपने कैंपस बनाए, उसके अंदर फिर से नए टाइप की जो कोल्ड ऑडियंस है उसको एक्सपेरिमेंट किया और फिर से जो हमारी विनिंग ऑडियंसेस हैं उनको मैंने फाइंड किया। तो मैं आपको भी यही सजेस्ट करूंगा कि अगर आप कोल्ड ऑडियंस के ऊपर ही डिपेंडेंट हैं इनिशियली तो फिर आपको नई ऑडियंसेस जो है वो ढूंढनी पड़ेगी। अब ऐसा भी हो सकता है कि आपका जो एडसेट था उसके अंदर आपने बहुत ज़्यादा ऐसी टारगेटिंग सेलेक्ट कर रखी थी जो अब रिमूव हो चुकी है, तो ऐसे में तो आपको बिल्कुल नए तरीके से जो एड सेट्स हैं वो बनाने पड़ेंगे। या दूसरा तरीका क्या है, मान लेते हैं कि जो भी आप कैंपेन्स रन कर रहे थे उन डिटेल्ड टारगेटिंग ऑप्शंस के साथ जो अब रिमूव हो चुके हैं और उससे आपके Website के ऊपर कुछ ट्रैफिक आया या आपकी जो दूसरी प्रॉपर्टीज हैं इन टर्म्स ऑफ लाइक जो Facebook पेज है आपका या आपका जो Instagram अकाउंट है, अगर उसके ऊपर कुछ ग्रोथ हुई, उसके जो ऑडियंस इंगेजमेंट बढ़ा, वहां पर आपको कुछ फॉलोअर्स मिले, तो आप क्या कर सकते हो, उस ऑडियंस को, उस कस्टम ऑडियंस को बना सकते हो, उसकी लुक लाइक ऑडियंस बना सकते हो आप। तो वहां से भी थोड़ा सा आप जो है नई टाइप की ऑडियंसेस को एक्सप्लोर कर सकते हो। बट वो ऑडियंसेस बहुत लंबे समय तक रहेगी नहीं, आपको फिर से ना कुछ कोल्ड ऑडियंसेस को ढूंढना पड़ेगा। तो मैं आपको ये ज़रूर रिकमेंड करूंगा कि आपके पास ये ऑप्शन है कि जो भी पहले की आपकी कोल्ड ऑडियंस थी डिटेल टारगेटिंग वाली जो अब नहीं है, तो फिर आप नए तरीके की ऑडियंसेस को ढूंढने की कोशिश करें। हाँ, इसमें थोड़ा सा टाइम लगेगा नई ऑडियंसेस को फिर से ढूंढने में, बट आपके पास यही ऑप्शन है, अब आपको यही करना पड़ेगा क्योंकि कुछ पॉलिसी रीजंस की वजह से, कुछ डिफरेंट रीजंस की वजह से अब तो Facebook ने वो डिटेल टारगेटिंग ऑप्शंस को रिमूव कर दिया। तो I believe 127 golden को अपने क्वेश्चन का आंसर मिल गया होगा। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है वो कसुतम का क्वेश्चन है यहाँ पर, सर Facebook के रीमार्केटिंग कैंपेन में बेस्ट फ्रीक्वेंसी कितनी होनी चाहिए और सेव्ड ऑडियंस और रीमार्केटिंग ऑडियंस में बजट का बैलेंस कितना होना चाहिए। एग्जाम्पल, अगर मैं न्यू ऑडियंस पे पर डे का 1000 लगाता हूं तो कस्टम रीमार्केटिंग ऑडियंस पे कितना बजट रखना है। अब देखो इनके क्वेश्चन बहुत ही जबरदस्त क्वेश्चन है, मैं एक एक करके आंसर देता हूं, बहुत सारे लोगों को इससे हेल्प मिलेगी।
बहुत सारे लोग ये जो पूछते हैं हमसे ना कि रीमार्केटिंग कैंपेन में बेस्ट फ्रीक्वेंसी कितनी होनी चाहिए। देखो आप इस बात को समझो, अगर आप रीमार्केटिंग कैंपेन रन करो ना तो आप चाहोगे कि आपका एड ना बार बार लोगों को दिखे, वो बार बार डिफरेंट डिफरेंट प्लेटफॉर्म्स के ऊपर डिफरेंट डिफरेंट टाइप से बार बार लोगों को दिखे, तभी चांसेस बढ़ते हैं कि रीमार्केटिंग एड से आपको कन्वर्जन मिलेगा। तो अगर मैं कहूँ तीन चार की फ्रीक्वेंसी अगर आप टारगेट करते हो तो ये अच्छा है, बट ये अगेन डिपेंड करता है कि आपका बजट कितना, मतलब अगर आपके पास रीमार्केटिंग का अच्छा बजट है तो आप पांच तक भी ले जा सकते हो। आप अपने जो रीमार्केटिंग ऑडियंस की फ्रीक्वेंसी है ना उसको पांच तक भी आप ले जा सकते हो, उसमें भी कोई प्रॉब्लम नहीं। बट अगर आप थोड़े से एवरेज इस टाइप से पूछ रहे हैं हमसे कि सर कितनी होनी चाहिए जिसको हम मानेंगे कि ठीक है हमारा काम अच्छा चल जाएगा, तो तीन चार की अगर आप जो है वो मेंटेन करके रख रहे हैं फ्रीक्वेंसी, तो हम मानेंगे कि ये एक अच्छी फ्रीक्वेंसी है और यहां पर तो कन्वर्जन हो ही जाना चाहिए। फाइन। सेकंड जो क्वेश्चन है वो और भी ज्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, पूछ रहे हैं कि सर अगर हम कोल्ड ऑडियंस का कुछ बजट रखते हैं, लेट से हमने अपने कोल्ड ऑडियंस का बजट रखा एक हज़ार रुपये पर डे और हमारी रीमार्केटिंग ऑडियंस भी है, तो हम उसका बजट कितना रखें? हम उसका बजट पाँच सौ रखें, उसका बजट दो हज़ार रखें, उसका बजट तीन हज़ार रखें, किस टाइप से किस प्रोपोर्शन में हमें रखना चाहिए कि हमारा जो कोल्ड ऑडियंस का बजट है वो कितना होना चाहिए और साथ ही साथ जो रीमार्केटिंग का बजट है वो कितना होना चाहिए। अब देखो इसका आंसर मैं आप लोगों को देता हूं। ये टोटली इस बात के ऊपर डिपेंड करता है कि आपकी रीमार्केटिंग ऑडियंस कितनी बड़ी है या आपकी जो कोल्ड ऑडियंस है वो कितनी बड़ी। अगर आपकी कोल्ड ऑडियंस बहुत बड़ी है ना तो आपको थोड़ा ज़्यादा बजट रखना पड़ेगा। अगर आपकी रीमार्केटिंग की जो ऑडियंस है वो बड़ी है, मान लिया एक एग्जांपल मान के चलते हैं, जैसे आपकी रीमार्केटिंग की ऑडियंस जो है वो एक हज़ार लोगों की रीमार्केटिंग की ऑडियंस है। अब अगर आपको ज़्यादा फ्रीक्वेंसी ऑफ एड्स उन लोगों को दिखाना है, ज़्यादा फ्रीक्वेंसी में उन लोगों को एड्स दिखाना है, तो थोड़ा सा आपको ज़्यादा बजट जो है वो वहां पर डालना पड़ेगा। वहीं पर अगर आपकी रीमार्केटिंग ऑडियंस और ज़्यादा है, मैं मान लेता हूं कि पाँच हज़ार की आपकी रीमार्केटिंग ऑडियंस है, अब वहां पर अगर आप तीन चार की फ्रीक्वेंसी टारगेट करना चाह रहे हैं तो और ज़्यादा आपको जो बजट है वो वहां पर डालना पड़ेगा। तो कहने का मतलब यह है कि आप इस बेसिस पे डिसीजन नहीं ले सकते कि मेरा कोल्ड ऑडियंस का बजट एक हज़ार है इसलिए मेरा रीमार्केटिंग ऑडियंस का बजट पाँच सौ या दो हज़ार होगा, या मेरा कोल्ड ऑडियंस का बजट एक्स रुपीज है तो मेरा रीमार्केटिंग ऑडियंस का बजट उससे दो गुना या उससे हाफ होगा। नहीं, ये कोई पैरामीटर नहीं है डिसीजन लेने का। डिसीजन लेने का पैरामीटर क्या है कि हमारी रीमार्केटिंग ऑडियंस कितनी बड़ी है और जितना भी मैं ऐड लगा रहा हूं उससे क्या जो मेरी डिजायर्ड फ्रीक्वेंसी है वो फुलफिल हो पा रही है। मैं चाहता था तीन बार एटलीस्ट एक बंदे को मेरा ऐड दिखे, तो क्या वो हो पा रहा है? अगर नहीं हो पा रहा है तो हम बजट बढ़ा देंगे। तो आपका जो यहाँ पर क्वेश्चन है, अगर मैं न्यू ऑडियंस पे पर डे का हज़ार लगाता हूं तो कस्टम रीमार्केटिंग ऑडियंस पे कितना बजट रखना है, इसका आंसर कहां से पता चलेगा कि वो कस्टम रीमार्केटिंग ऑडियंस कितनी बड़ी है। और over the period of time जो आपकी कस्टम रीमार्केटिंग ऑडियंस है वो बढ़ती जाएगी, क्योंकि आप अगर कोल्ड ऑडियंस वाला ऐड जो है रेगुलरली चला कर रखे हुए हैं, आपकी Website के ऊपर रेगुलरली ट्रैफिक आ रहा है, तो जो आपकी कस्टम रीमार्केटिंग ऑडियंस होगी उसका भी size over the period of time धीरे धीरे उसका साइज बढ़ता जाएगा, तो धीरे धीरे आपको बजट भी बढ़ाना पड़ेगा। अगर आप बजट नहीं बढ़ाएंगे तो आपकी फ्रीक्वेंसी डाउन हो जाएगी, अगर आपकी फ्रीक्वेंसी डाउन हो जाएगी तो जो रीमार्केटिंग का पर्पज है कि भाई हमें तो पीछे ही नहीं छोड़ना है, मतलब बहुत सारे क्लाइंट्स हमसे भी बोलते हैं कि सर हमें तो ऐसी रीमार्केटिंग करनी है ना कि हमें तो पीछा ही नहीं छोड़ना है जो हमारा प्रॉस्पेक्ट है उसका, उसको वो जहां भी जाए उसको दिखे। तो कई बार ऐसी रिक्वायरमेंट होती है और कई बार हमें ऐसी चीज़ों से रिजल्ट्स भी आते हैं। फाइन, तो I believe आपको अपने क्वेश्चन का आंसर मिल गया होगा कसुतम, राइट। एंड उसके बाद अगर मैं बात करूं यहाँ पर थर्ड क्वेश्चन जो है जैकी अवल का है यहाँ पर question. I have a question, what if customer does not click on the call extension and directly note down the number and calls, is there any way to track that? मतलब सीधा सा मतलब इनका यह है कि ऑफलाइन कन्वर्जन्स को किस तरीके से ट्रैक करें, ये इस चीज को पूछे। देखो मैं आपको बताता हूँ, आज के टाइम में सभी प्लेटफॉर्म्स ना इस चीज के ऊपर काम कर रहे हैं। सभी प्लेटफॉर्म्स का मतलब मेजरली अगर मैं बात करूं Google Ads और Facebook Ads, वो इस डायरेक्शन में काम कर रहे हैं कि ऑफलाइन कन्वर्जन्स को भी एट्रीब्यूट कराया जा सके। अब इस चीज को थोड़ा ध्यान से समझेंगे हम लोग। मान लेते हैं एक बंदा था और उसने मेरा ऐड देखा और ऐड देखने के बाद उसको मेरा ऐड दिखा, सर्च ऐड ही मान लेते हैं, सर्च ऐड दिखा और उसने कॉल एक्सटेंशन के ऊपर क्लिक नहीं किया, वो नंबर ले लिया, नंबर जो है उसने नोट डाउन कर लिया और नंबर नोट डाउन करने के बाद वो मेरे को कॉल करता है। अगर वो मेरे को कॉल करता है, अब वो मेरी शॉप पे आया और शॉप पे आने के बाद वो कन्वर्जन करता है, फाइन, तो मैं उससे उसका ईमेल एड्रेस ले लेता हूं कि भाई ये बंदे ने ये कन्वर्जन किया, ये प्रोडक्ट ये ऑब्वियसली ये इसका फ़ोन नंबर है, ये इसका ईमेल एड्रेस है और ये इसका नेम है, ये उसकी मैंने कुछ बेसिक सी जो इन्फॉर्मेशन है वो ले ली। अब सभी प्लेटफॉर्म्स के अंदर, चाहे वो Facebook Ads हो चाहे वो Google Ads हो, हमारे पास ऑप्शन होता है कि हम उस इंफॉर्मेशन को अपलोड कर दें उस सिस्टम के अंदर। तो जब हम जो हमारे ऑफलाइन कन्वर्जन्स हुए हैं उनकी इंफॉर्मेशन को जब हम अपलोड करते हैं सिस्टम में, तो सिस्टम वेरीफाई करता है कि भाई ये वाला जो ईमेल एड्रेस है, ये वाला जो फ़ोन नंबर है, ये वाला जो बंदा है, कहीं ये उन बंदों में से तो नहीं है जिन्होंने ऐड देखा था या ऐड के साथ एंगेज किया था। तो अगर उनमें से कोई बंदा होता है तो उसको मैप करा देते हैं और हमारे जो कन्वर्जन्स हैं वो एट्रीब्यूट हो जाते हैं। तो there is a way in platforms जिसके थ्रू हम लोग जो हमारे ऑफलाइन कन्वर्जन्स हैं उनको भी हम बेहतर तरीके से ट्रैक कर पाते हैं और ये चीज Google Ads के अंदर होती है through enhanced conversions. Enhanced conversion अभी रिसेंटली Google Ads के अंदर इंट्रोड्यूस हुआ, इसके ऊपर भी मैं सेपरेट वीडियो बनाऊंगा, बट हाँ कुछ हद तक हमारे जो ऑफलाइन कन्वर्जन्स हैं उनको भी एट्रीब्यूट किया जा सकता है। जैकी I believe आपको भी आपके क्वेश्चन का आंसर मिल गया होगा। अंकित भाटी का क्वेश्चन है यहाँ पर, सर Google Ads के लिए क्या मार्केट में जॉब अपॉर्चुनिटीज हैं? अरे भाई बहुत सारी जॉब अपॉर्चुनिटीज हैं आज के टाइम में, तो एमएनसीज हायर कर रही हैं। आप एक बार LinkedIn के जो जॉब वाला सेक्शन उसके ऊपर या पोर्टल है वहां पर जाकर या डिफरेंट डिफरेंट जो एमएनसीज है उनकी जो जॉब पोस्टिंग होती है ना उस पर जाकर रिसर्च तो करें, आपको खुद ही अंकित आंसर मिल जाएगा। बहुत सारी बहुत सारी जॉब्स हैं Google Ads को लेकर आज के टाइम में मार्केट में।
उसके बाद शिल्पा का क्वेश्चन है, which bidding strategy is good to be on top of the page rate irrespective of the budget? Definitely budget is also criteria, but which will be a better bidding strategy? देखो, अगर बजट की कोई प्रॉब्लम नहीं है, जैसा आपने इनिशियली बताया, तो मैं एक तरीका जनरली फॉलो करता हूं, वो है मैनुअल बिडिंग का। जब कभी भी मुझे ये लगता है कि मुझे मेरे, अ, जो एड्स हैं उनको हमेशा टॉप पे ही रखना है कुछ स्पेसिफिक कीवर्ड्स के ऊपर, तो मैं जनरली मैनुअल बिडिंग का जो तरीका है वो अपनाता हूँ। वहाँ पर मैं बिडिंग को खुद कंट्रोल कर सकता हूँ और मैं चेक करता रहता हूँ ad preview and debug tool के अंदर कि अभी हमारा जो एड है वो कहाँ पर दिख रहा है, और उसके बाद अगर हमारा ऐड नीचे दिख रहा होता है तो मैनुअल बिडिंग होती है, क्योंकि कंट्रोल मेरे पास होता है, तो फिर मैं, अ, जो है बिड को इंक्रीज करता हूँ। बट वहां पर भी आप मान के चलें कि आपको ऐसा नहीं होगा कि हमेशा 100% ऑफ द आप एब्सोल्यूट टॉप ऑफ द, अ, पोजीशन पे रहेंगे। वहां पर भी कुछ केसेस में हो सकता है कि आपकी जो रैंकिंग है वो डाउन हो, बट मेरा जो तरीका है वो यही है कि मैं हमेशा मैनुअल बिडिंग करता हूं। अगर मुझे ये देखना है कि मैं हमेशा टॉप के ऊपर रहूं, मैनुअल बिडिंग करता हूं, और साथ ही साथ बजट भी अच्छा होना चाहिए, क्योंकि हमेशा टॉप पे रहने के लिए जो कॉम्बिनेशन बनेगा ना वो बिडिंग और बजट का दोनों का बनेगा। मान लिया एक बंदा मैक्सिमाइज क्लिक्स के ऊपर जो है अपने एड्स रन कर रहा है, फाइन, और उसका बजट काफी ज्यादा है, तो उसे ज्यादा इंप्रेशंस मिलेंगे। बहुत सारे केसेस में हो सकता है कि आपको ज्यादा इंप्रेशंस ही ना मिले क्योंकि आपका बजट ही कम है। मान लिया आपका बजट है 100 रुपए और 100 रुपए का आपका बजट है और आपकी जो सीपीसी आनी है या आ सकती है जिस टाइप की कीवर्ड्स आपने रखे हुए हैं वो मान लिया आपके 10 सीपीसी है, तो 10 क्लिक ही तो मिलेंगे आपको पूरे दिन में, और 10 क्लिक में बहुत ज्यादा गूगल आपको 100 इंप्रेशंस करा देगा। तो मान लिया अगर जिस कीवर्ड के ऊपर आप बात कर रहे हो उस कीवर्ड की सर्चेस 500 हो रही हैं और आपको केवल 100 इंप्रेशंस में ही अपॉर्चुनिटी मिलेगी, तो बाकी 400 तो आपके इंप्रेशंस ही मिस हो गए, फाइन। तो ये भी हमें समझना पड़ता है कि आपको बजट भी अच्छा रखना है, साथ ही साथ आप मैनुअल बिडिंग को रखें और खुद उसको कंट्रोल करने की कोशिश करें। अगर आपको लगता है कि मेरा ऐड कुछ सिनेरियोज में जो है वो नीचे जा रहा है, तो फिर आप उसको ऊपर, अ, करने के लिए आप फिर अपनी जो बिडिंग है, मैनुअल बिडिंग है, जो सीपीसी बिड आपने रखी है, max CPC bid to be very precise, उसको आप इंक्रीज कर सकते हैं। वैसे जो इंप्रेशन शेयर्स वाली बिडिंग होती है उन पे भी मैंने काम किया, बट मुझे वो बहुत ज़्यादा सेटिस्फैक्ट्री नहीं लगती है। बहुत सारे केसेस में मैं देखता हूँ कि वो हमें बहुत अच्छा जो है absolute top of the page का जो इंप्रेशन रेट है वो नहीं दे पाती है। मुझे पर्सनली मैनुअल बिडिंग स्ट्रैटेजी जो है वो ज़्यादा पसंद आती है, अगर मेरा कंसर्न केवल absolute top of the page के ऊपर रहने का है तो। तो आई बिलीव आपको भी जो है इस चीज़ का आंसर मिल गया होगा, बट आपके पास दोनों ऑप्शन है कि आप जो इंप्रेशन शेयर वाली बिडिंग स्ट्रैटेजी है उसको भी ट्राई कर सकते हैं, आप मैनुअल सीपीसी बिड की जो बिडिंग स्ट्रैटेजी है आप उसको भी ट्राई कर सकते हैं। आई बिलीव शिल्पा आपको ये आंसर मिल गया होगा। इस पर्टिकुलर वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then good bye.